मोटो का Edge 40 Neo अगर आपने यहाँ पे खरीद लिया है Flipkart से तो आपको यहाँ पे चाहिए होगा कवर। लेकिन उससे पहले जो बॉक्स में कवर दिया गया है उसकी बात कर लेंगे। ये जो कवर है ये यहाँ पे पूरी तरीके से प्लास्टिक का बना हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं साइड्स में आपको कोई प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलता है और ये कुछ इस तरीके का बैठता है Phone के ऊपर, बिल्कुल भी प्रोटेक्शन नहीं देता आपके Phone को। सिर्फ ये Camera बम्प आपको दिया गया जो कि Camera को हल्का फुल्का प्रोटेक्ट करता है, लेकिन आपके साइड्स को, आपके स्क्रीन को बिल्कुल भी ये प्रोटेक्ट नहीं कर पाता। यहाँ पे देख सकते हैं बटन्स वगैरह भी एकदम खुले हुए पड़े हैं। ऊपर का कटआउट वैसे अच्छा है, नीचे का कटआउट भी काफी अच्छा है, लेकिन यहाँ पे प्रोटेक्शन एकदम जीरो है। लेकिन इस केस का एक फायदा भी ये है कि आपकी Phone की खूबसूरती यहाँ पे छुपती नहीं है और आपका Phone जो है वो काफी पतला रहता है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे चाहिए प्रोटेक्शन और साथ में आपको अपना Phone का जो डिजाइन है वो भी यहाँ पे दिखाना है, तो मैंने यहाँ पे ऑर्डर कर लिया है काफी सारे कवर्स जो भी मुझे यहाँ पे मिले Amazon पे और Flipkart पे। तो इस साइड में रखे हुए हैं Amazon के कवर्स और इस साइड में है Flipkart के कवर। सबसे पहले हम शुरू करेंगे Flipkart के कवर से। वैसे मैंने यहाँ पे सारे कवर्स खोल करके देख लिए ताकि यार यहाँ पे पता चले कि एग्जैक्टली सही मॉडल का भेजा है या नहीं। तो ये है सबसे पहला कवर, निकाल लेते हैं इसको बाहर। कुछ इस तरीके का दिखता है, इसे कह सकते हैं आप यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कवर। अब जल्दी से इसमें Phone लगा लेते हैं और देखते हैं किस तरीके का लुक आता है हमारे moto Edge 40 Neo का। देख सकते हैं पीछे की तरफ से आपकी Phone की जो खूबसूरती है, आपकी जो Phone की डिजाइन है वो बिल्कुल भी छुपती नहीं है और यहाँ पे साथ में प्रोटेक्शन भी काफी अच्छा मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे Camera प्रोटेक्शन एक नंबर दिया गया है, साथ ही में यहाँ पे बैक भी काफी अच्छा आपका विजिबल रहता है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं आपको कोने कोने में जो है कुछ इस तरीके के उभरे हुए चीज देखने को मिलेंगी, जिसे कहते हैं एयर कुशन टेक्नोलॉजी, जो कि आपके Phone को जो है ऐसे अगर कोने से गिरता है तो आपके Phone को ड्रॉप से बचाता है। काफी अच्छा प्रोटेक्शन आपको इसमें मिल जाता है। इसका buying link नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाके आप इसे खरीद सकते हैं। हालांकि दोस्तों इसकी एक कमी भी है जो कि है यहाँ पे सामने की तरफ का प्रोटेक्शन। इस वाले कवर में आपको बिल्कुल भी स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलता है। देख सकते हैं ये पूरा स्क्रीन के साथ यहाँ पे सपाट बैठ जाता है, जिसके कारण से ये जो है सामने की तरफ बिल्कुल भी आपके स्क्रीन को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता। बात करें कटआउट्स की तो यहाँ पे ऊपर का जो है Mic होल दिया गया है, नीचे की तरफ यहाँ पे स्पीकर कटआउट, चार्जिंग पोर्ट का कटआउट, सब कुछ एकदम प्रॉपर दिया गया है। बात करें बटन्स की तो यहाँ पे आपको सारे बटन्स दिए गए हैं, काफी टैक्टाइल बटन्स हैं और अच्छी तरीके से यहाँ पे प्रेस भी हो जा रहे हैं। और ये आपके moto Edge 40 को बिल्कुल भी मोटा नहीं करता। देख सकते हैं यहाँ पे जो है उसी तरीके से पतला रखता है आपके Phone को, ताकि आप यहाँ पे अपने Phone को इजीली यूज कर सकें और यहाँ पे आपके Phone का जो वेट है वो भी यहाँ पे नहीं बढ़ेगा। तो ये है अगला कवर। तो ये कवर कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पे इस तरीके का कवर आपने पहले भी देखा होगा। जल्दी से यहाँ पे Phone को लगा लेते हैं। इस कवर में ना यहाँ पे आपकी Phone का जो खूबसूरती, आपके Phone का जो बैक कलर है वो पूरी तरीके से छुप जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको जो है एकदम ही बढ़िया प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। देख सकते हैं यहाँ पे Camera प्रोटेक्शन किस तरीके का है, बहुत ही अच्छा Camera प्रोटेक्ट करता है ये। साथ ही में यहाँ पे जो है आपको बटन्स काफी अच्छे दिए गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट और टैक्टाइल क्लिक के साथ आते हैं बटन्स।
ऊपर का कटआउट आप देख सकते हैं कितना ज्यादा प्रॉपर दिया गया है, साथ ही में नीचे के कटआउट्स भी एकदम प्रॉपर है, एकदम बढ़िया है। लेकिन यहाँ पे आपको साइड्स में वही एयर कुशन टेक्नोलॉजी मिल जाता है, तो अगर आपका Phone कुछ इस तरीके से कोने से गिरता है तो आपके Phone को कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आपका Phone सामने से गिरता है तो ये वाला कवर आपके Phone को नहीं बचा पाएगा, बिल्कुल भी प्रोटेक्शन नहीं देता है ये वाला कवर आपके Phone के स्क्रीन को। देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल ही स्क्रीन के साथ एकदम ही सपाट बैठ जाता है। हालांकि दोस्तों ये कवर भी आपके Phone को काफी ज्यादा स्लिम ट्रिम रखता है, आपके Phone में ज्यादा वेट ऐड नहीं करता, आपके Phone को एकदम ही हल्का रखता है। तो अगर आपको इस तरीके का कवर चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि आपको यहाँ पे Screen Gaurd लगाने की जरूरत पड़ेगी अगर आप यहाँ पे ये वाला कवर और ये इसके पहले वाला जो ट्रांसपेरेंट कवर था, इन दोनों में से कोई भी कवर खरीदते हैं तो आपको Screen Gaurd लगा लेना चाहिए।
ये कवर मुझे मिल गया था Flipkart के ऊपर, जो कि यहाँ पे मुझे 200-300 रुपए का पड़ गया था। हालांकि ये वाला कवर थोड़ा सा अलग है बाकी सारे कवर से। यहाँ पे बेसिकली ये वाला जो कवर है ना वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है वो हमारे दूसरे वाले कवर जैसा ही दिखता है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लुक है। पीछे की तरफ आपको ये रिंग दिया गया है तो ये लग जाता है Phone. देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लुक आता है पीछे से देखने में, और यहाँ पे आप इस तरीके से इसे रिंग निकाल करके जो है यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे इस तरीके से निकाल करके आप इसे यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा हैंडी फील देगा आपको आपके Phone पे। यहाँ पे जो है डेफिनेटली इसको पकड़ के रखने में जो है आपका Phone नहीं गिरेगा। और साथ ही में यहाँ पे जो है ना ये वाले पार्ट में आपको मैग्नेट दिया गया है, तो यहाँ पे जो है आपके कार वगैरह में अगर माउंट है मैग्नेट माउंट, तो यहाँ पे जो है इससे आप इसे चिपका सकते हैं। लेकिन इस कवर में आपके Phone को बिल्कुल भी प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा। सामने की तरफ ये बिल्कुल भी उठा हुआ नहीं है स्क्रीन के साथ, और यहाँ पे जो है पीछे की तरफ Camera प्रोटेक्शन हालांकि हल्का फुल्का मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे कोने में आपको कोई भी प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलता है, और साथ ही में स्क्रीन की तरफ आपको कोई भी प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो डेफिनेटली प्रोटेक्शन के मामले में उतना कुछ खास नहीं है ये वाला कवर। और आप इस रिंग को है ना कुछ इस तरीके से रोटेट भी कर सकते हैं, और रोटेट करने के बाद आप जो है कुछ इस तरीके से इसे स्टैंड की तरह भी यूज कर सकते हैं। हॉरिजॉन्टली रखने के लिए काफी अच्छा रहेगा स्टैंड की तरह, तो काफी अच्छे तरीके से आप इसे ऐसे रख करके मूवीज वगैरह वीडियोज वगैरह देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये है आ, हमारा आखिरी स्टैंड जो कि आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाके आप इसे खरीद सकते हैं।
तो ये थे सारे Flipkart के कवर्स। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं Amazon से जो मैंने कवर्स ऑर्डर किए हुए हैं वो कैसे आया है। तो सबसे पहले है ये वाला कवर जो कि हमारे पिछले वाले कवर जैसा काफी हद तक दिखता है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहाँ पे आपको डिजाइन दिया गया है। यहाँ पे जल्दी से Phone को लगा लेते हैं। तो Phone को लगाने के बाद कुछ इस तरीके का लुक आता है। पीछे की तरफ से देख सकते हैं आपका Phone काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में। ये जो टेक्सचर है ना काफी अच्छा लगता है देखने में, और ये है ना काफी अच्छा टेक्सचर है, इसको पकड़ने में भी हाथ में अच्छा ग्रिप आता है। साथ ही में यहाँ पे Camera प्रोटेक्शन भी काफी अच्छा दिया गया है। यहाँ पे थोड़ा सा उभरा हुआ है, तो आपके Camera को अच्छी तरीके से ये प्रोटेक्ट करेगा। कटआउट्स की बात करें तो ऊपर का कटआउट एकदम प्रॉपर है, नीचे का कटआउट्स भी एकदम ही बढ़िया दिया गया है, क्वालिटी अच्छी है कटआउट्स की। साथ ही में यहाँ पे जो बटन्स है वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगा मुझे, काफी टैक्टाइल बटन्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इजीली यहाँ पे जो है बटन्स क्लिक हो जाते हैं, जो कि काफी अच्छा लगता है पकड़ने में हाथ में। और साथ ही में ना ये आपके Phone को हल्का सा मोटा करता है, हल्का सा यहाँ पे वेट भी ऐड करता है आपके Phone को, और इसी के साथ साथ प्रोटेक्शन भी आपके Phone को काफी अच्छा देता है। कॉर्नर्स में यहाँ पे एयर कुशन टेक्नोलॉजी इसमें भी दिया गया है, और ये एयर कुशन टेक्नोलॉजी आपके Phone को ऐसे कोने से अगर गिरता है तो बचा लेगा। लेकिन सामने की बात की जाए तो सामने की तरफ भी आपको अच्छा खासा स्क्रीन प्रोटेक्शन दिया गया है। ये जो कवर है आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर अच्छा खासा उभरा हुआ देखने को मिलता है, अच्छा खासा यहाँ पे उभरा हुआ आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका Phone ऐसे गिरता है सामने से ऐसे नीचे की तरफ तो इजीली जो है यहाँ पे आपके Phone को बचा लेगा, लेकिन ये वाला कवर भी कुछ ज्यादा इंपैक्ट यहाँ पे झेल नहीं पाएगा। लेकिन ये जो कवर है ये आपकी स्क्रीन को काफी अच्छा प्रोटेक्ट कर लेगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है ना स्क्रीन के ऊपर काफी अच्छा उठा हुआ है और काफी उभरा हुआ है यहाँ पे स्क्रीन की तरफ, तो डेफिनेटली आपके स्क्रीन को काफी अच्छा प्रोटेक्ट करेगा अगर आपका स्क्रीन ऐसे, अगर आपका Phone ऐसे गिरता है तो सामने की तरफ से, तो डेफिनेटली यहाँ पे स्क्रीन प्रोटेक्शन काफी अच्छा है। लेकिन मैं फिर भी आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे प्लीज एक Screen Gaurd लगा लीजिएगा। और ये है अगला कवर, इसे चेकआउट कर लेते हैं। तो ये कवर कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पे इसके पीछे लिखा हुआ है रगिड शील्ड, और ये दिखता भी है कुछ कुछ यहाँ पे सूटकेस टाइप दिखता है, कुछ कुछ यहाँ पे रगिड शील्ड जैसा दिखता भी है। ये तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Phone का लुक किस तरीके का आ रहा है, पीछे से देख सकते हैं किस तरीके का सूटकेस लुक आ रहा है। रगिड शील्ड लिखा हुआ है। यहाँ पे जो है Camera प्रोटेक्शन एकदम अल्टीमेट लेवल का दिया गया है, एकदम ही बवाल क्वालिटी का Camera प्रोटेक्शन मिल जाता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे कटआउट एकदम प्रॉपर है। साइड्स में यहाँ पे बटन देख सकते हैं, बहुत ही टैक्टाइल और कुशन फीलिंग वाला यहाँ पे जो है बटन दिया गया है, जो कि बहुत ही इजीली क्लिक हो जाता है। और यहाँ पे आपको क्लिक का आवाज भी सुनने को मिलेगा इन बटन्स के साथ, जो कि बहुत ही बढ़िया मुझे क्वालिटी लगा। नीचे की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी भी कटआउट्स एकदम प्रॉपर देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे पीछे लिखा है रगिड शील्ड, उसके हिसाब से यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो बहुत ही बढ़िया दिया गया है। पीछे की तरफ से प्रोटेक्शन बहुत ही अल्टीमेट है, कोने से भी यहाँ पे आपके Phone को बहुत ही अच्छी तरीके से बचाता है, और साथ ही में यहाँ पे जो स्क्रीन प्रोटेक्शन है वो भी बहुत ही बढ़िया है। ये देख सकते हैं ये स्क्रीन के ऊपर बहुत ही उभरा हुआ है, तो डेफिनेटली यहाँ पे ये आपके स्क्रीन को बहुत ही अच्छी तरीके से बचा लेगा। लेकिन ये वाला जो कवर है ना आपके Phone को बहुत ही ज्यादा भारी कर देता है, और साथ ही साथ देख सकते हैं कितना मोटा हो गया है Phone, भाई लिटरली सूटकेस जैसा लगता है देखने में, और वेट में भी बहुत ही ज्यादा भारी हो जाता है। तो अगर आपको भारी केसेस नहीं पसंद, अगर आपको आपका Phone भारी नहीं पसंद, तो ये वाला केस आप स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबसे लास्ट कवर की तरफ देख लेते हैं, जो कि मुझे सबसे बेस्ट कवर लगा है, क्योंकि ये जो कवर ना ये आपके Phone में ज्यादा वेट भी ऐड नहीं करता और साथ में प्रोटेक्शन भी काफी अच्छा देता है। तो ये है वो कवर, यहाँ पे मैंने कवर लगा लिया है। देख सकते हैं ये कवर काफी हद तक पिछले वाले ब्लैक वाले कवर जैसा दिखता है, जहां पे आपको यही वाला टेक्सचर देखने को मिल रहा था। अब आप कहोगे कि इस कवर में और उस कवर में फर्क क्या है, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको फर्क देखने को मिलेगा।
इसमें जो है ना सिर्फ लुक्स सेम है, लेकिन बाकी जो ओवरऑल कवर है वो काफी डिफरेंट है। ये आपके Phone को बहुत ही अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट करेगा। सामने की तरफ से जो है बहुत ही ज्यादा उभरा हुआ है स्क्रीन के ऊपर। साथ ही में यहाँ पे जो Camera प्रोटेक्शन है वो भी बहुत ही बढ़िया है। कटआउट्स एकदम प्रॉपर और अच्छी क्वालिटी के दिए गए हैं, देख सकते हैं कटआउट्स एकदम प्रॉपर है। साथ ही में यहाँ पे जो बटन है ना वो यहाँ पे पिछले वाला जो ब्लैक कलर का था उससे काफी ज्यादा बेटर बटन क्वालिटी आपको मिल जाता है और ओवरऑल ये काफी एक अच्छा कवर निकल के आता है। ये आपके Phone को हर तरीके से ड्रॉप में बचा लेगा। और जैसे कि आप सब लोगों को पता ही है कि यहाँ पे जो moto edge 40 neo है इसमें आपको दिया गया है कर्व्ड स्क्रीन, और भाई कर्व्ड स्क्रीन के लिए यहाँ पे हर बार जो है टेम्पर्ड ग्लास या फिर Screen Gaurd ढूंढना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। और मुझे इसका Screen Gaurd ढूंढने में भी काफी ज्यादा मुश्किल हुई, लेकिन यहाँ पे मैंने ऑनलाइन में काफी सारे टेम्पर्ड ग्लास मुझे मिल गए थे, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जाकर आप खरीद सकते हैं अगर आप खुद से लगा सकते हैं तो, क्योंकि यहाँ पे अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो आपको खुद को ही लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप खुद से लगा नहीं सकते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ऑफलाइन जाइए और यहाँ पे लगवा लीजिए। एम आई सी वी करके एक Phone आता है, उसका यहाँ पे आपको टेम्पर्ड ग्लास या फिर ऐसा स्क्रीन प्रोटेक्टर मिल जाएगा, वो आपको लगा लेना चाहिए। मैं भी यहाँ पे गया था ऑफलाइन में और मैंने लगवा लिया। एम आई सी वी करके एक मॉडल आता है, एम आई का एक Phone है, उसका यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास या फिर जो स्क्रीन प्रोटेक्टर है वो इस वाले moto Edge 40 में एकदम फिट बैठ जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके का लुक आता है। हालांकि काफी ज्यादा शाइनी लुक आ जाता है आपके Phone के स्क्रीन को, काफी ज्यादा जो है लाइट रिफ्लेक्ट होने लगता है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे Screen Gaurd काफी अच्छे तरीके से फिट हो गया है और ये Screen Gaurd जो है आपके Phone के स्क्रीन को स्क्रैचेस से बचाएगा। ड्रॉप प्रोटेक्शन आपको नहीं मिलेगी Screen Gaurd के साथ या फिर स्क्रैच गार्ड के साथ। आपको ड्रॉप प्रोटेक्शन के लिए टेम्पर्ड ग्लास लगा लेना चाहिए और कुछ टेम्पर्ड ग्लास का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप खुद से लगा सकते हैं तो आप इसे खरीदिएगा। तो ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। सारे कवर्स और सारे Screen गार्ड्स का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप खरीद सकते हैं। बाकी ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।